सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए chanadal के पकौड़े की रेसिपी लेके आई हूँ। ये रेसिपी मेरी मम्मा बना रही हैं, जो कि बहुत स्वादिष्ट होती है। तो सबसे पहले हमने यहाँ chanadal ले लेना है, जिसे हमने ओवरनाइट भिगो कर रखना है। तो हमने इसे ओवरनाइट भिगो कर रखा है और फिर हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड मुझे खूब सारा सपोर्ट करें। ध्यान रहे कि ग्राइंड करते वक्त यहाँ हमने कुछ लहसुन की कलियाँ ऐड कर दिया है और कुछ हरी मिर्च ऐड कर दिए हैं। तो अब हम यहाँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ हमने सॉल्ट ऐड किया है, टर्मरिक पाउडर ऐड किया है and red chilli powder add किया है। अगर आपका मन हो रेड चिली पाउडर ऐड करने का तो ही करें, वरना ना करें, क्योंकि हमने इससे पहले red sorry green chilli add किया हुआ है। तो अब हम यहाँ अनियन ऐड कर देंगे और इसे खूब अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और वन टू टू आवर इसे हमने छोड़ देना है। तो अब हमने यहाँ रिफाइंड ऑयल कढ़ाई में डाल लिया है और इसे अच्छे तरीके से गर्म कर लिया है। तो एक एक करके हम यहाँ पकौड़े डीप फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हम यहाँ पकौड़े डीप फ्राई कर रहे हैं और ये एक तरह एक तरफ से हो चुके हैं। तो हम इसे दूसरे साइड से भी अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे। तो देखिए जी यहाँ ये कितने अच्छे लग रहे हैं और ये गोल्डन ब्राउन भी हो चुके हैं। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो जो बचे हुए जो chanadal हैं हम उसे भी इसी तरीके से डीप फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल इसी तरीके से, ये देख सकते हैं आप लोग। तो मैंने यहाँ इसे ग्रीन चटनी के साथ लिया है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सो okay bye.